lauki का raita बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक lauki ली है। ये काफ़ी बड़ी lauki है, इसमें से थोड़ा पार्ट हम कट कर देंगे। इसका इस्तेमाल मैं किसी और रेसिपी में करूँगी। अब हम इस lauki से raita बनाएंगे। ये लगभग 400 से 500 ग्राम के करीब है। अब इससे छिलका उतार कर इसे बड़े-बड़े पीसेस में कट कर लेंगे। अब इसे प्रेशर कुकर में डालेंगे। अब इसमें थोड़ा सा नमक और वन फोर्थ कप के करीब पानी ऐड करेंगे। अब कुकर का ढक्कन लगाकर इसे गैस पे रख देंगे। अब हमें मीडियम फ्लेम पर इसमें दो विसिल लगाना है। देखिए, अब हम दो हरी मिर्च और दो लहसुन की कलियों को खलबत्ता में डालकर कूट लेंगे। अब मैं इसमें थोड़ा सा हरा धनिया भी ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो धनिया को कट करके भी डाल सकते हैं, पर इस तरह से कूट के डालेंगे तो टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। देखिए, हमने सभी चीज़ों को अच्छे से कूट लिया है। अब हम इसे साइड में रख देंगे। देखिए, कुकर में दो विसिल आ चुकी है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसका प्रेशर आराम से निकलने देंगे। अब कुकर से सारा प्रेशर निकल चुका है। हम ढक्कन को खोलेंगे। देखिए, अब lauki अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। अब lauki को एक बाउल में निकाल लेंगे। देखिए, अब कुछ पानी बच गया है। ये पानी बहुत ही पौष्टिक है। आप इसका इस्तेमाल दाल या सब्जी बनाने में कर सकते हैं, या फिर अगर आपको raita थिक लग रहा हो तो आप इस पानी को उसमें ऐड कर सकते हैं। अब मैशर की सहायता से lauki को अच्छे से मैश कर लेंगे। देखिए, मैंने lauki को अच्छे से मैश कर लिया है। अब इसमें दो कप दही ऐड करेंगे, आधा चम्मच भुना जीरा पाउडर, आधा चम्मच काले मिर्च पाउडर, एक चम्मच काला नमक और कुटा हुआ लहसुन, मिर्च और धनिया ऐड करेंगे। अब मैं इसमें दो चम्मच शक्कर ऐड कर रही हूँ। ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो डालें वरना स्किप कर दें। अब इन सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इस raita को और टेस्टी बनाने के लिए तड़का तैयार करेंगे। पैन में एक चम्मच घी लेंगे। आप यहाँ पर घी का ही इस्तेमाल करें, घी का टेस्ट raita में बहुत अच्छा आता है। अब इसमें आधा चम्मच राई, आधा चम्मच जीरा, दो चुटकी हींग, पाँच से छः कट किया हुआ करी पत्ता, एक चुटकी धनिया पाउडर और एक चुटकी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे और इन्हें अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब तड़का बनकर तैयार है। इसे तुरंत ही raita के ऊपर डाल देंगे। इसे हल्का सा मिक्स कर देंगे। अब lauki का raita बनकर तैयार है। ये बहुत ही टेस्टी लगता है। अब आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें।